किताबवाला की आज की कड़ी में हम भारत की अलग अलग समय पर अलग अलग देशों के साथ हुई ट्रीटीज पर यानी समझौतों पर बात करेंगे, जो हम आज सुनेंगे none other than A S Bhasin साहब से। तीस बरस का उनका अनुभव रहा, जहां उन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की जो हिस्टोरिकल डिवीजन होता है, यानी कि जो विभाग ये सब लेखा जोखा रखता है कि कौन सी मीटिंग हुई, कौन सी ट्रीटी हुई, क्या बात हुई, क्या ब्रीफ हुआ, क्या कॉन्फिडेंशियल पेपर था, इस सब पर उनकी नज़र रही है। 1987 के अकॉर्ड को आप भारत की गलती क्यों मानते हैं और वो इतनी बड़ी डिजास्टर क्यों है आपके नज़रिए से?
कि 1978 में जो जयवर्धने थे, जो प्रेसिडेंट थे श्रीलंका के, वो भारत आए थे उस वक़्त एक स्टेट विज़िट के ऊपर। तो उन्होंने अपने एक भाषण में India में जब थे दिल्ली में, तो ये कह दिया कि हमारे यहाँ भी एक गाय और एक बछड़ा था।
सिर्फ इसलिए क्योंकि उन्हें लगा कि उन्हें गाय कहकर उन्हें अपमानित किया गया है या बछड़ा कहकर संजय को।
सिंपली यही था कि उनको इस बात का एहसास था कि उन्होंने मेरी बेइज्जती की है, ऐसा कह के।
श्रीलंका सरकार ने मना किया कि रसद की सामग्री अगर आपको बांटनी है तो रेड क्रॉस के जरिए आइए, आप मत बांटिए।
जी,
राजीव गांधी को ये बात खराब लगी, इसलिए अगले दिन उन्होंने सरकार की बात की अवहेलना करते हुए खुद से रसद बांटना शुरू कर दिया।
ये हाँ आदेश दिया और बाई एयर इनको ड्रॉप किया गया।
क्या zulfikar ali भुट्टो 1972 के शिमला समझौते में कश्मीर की जो बॉर्डर लाइन थी उसको लाइन ऑफ पीस मानने को राजी हो गए थे?
सबसे पहले हमारी कमज़ोरी ये थी कि जैसे ही लड़ाई ख़त्म हुई थी और हमने ये कह दिया कि हम आपसे बात करने के तैयार हैं कहीं पर किसी जगह पे और विदाउट प्री कंडीशंस।
दिसंबर 1971 में हमारी विक्ट्री के बाद हम वो पहले थे जिन्होंने पहल की कि पाकिस्तान आके हमसे बात करे।
हाँ
इंदिरा जब आई हैं डिनर से मतलब मिलकर के भुट्टो से, तो उन्होंने बताया कि मेरी कश्मीर पर बात हुई है।
हाँ, ब्रीफ किया तो बात तो हुई है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। अब क्या बात हुई है वो प्रॉब्लम है। वो कहते भुट्टो का ये कहना था जो प्रॉब्लम पिछले 25 साल में नहीं सॉल्व हो पाई वो पाँच दिन की बातचीत में कैसे होगी।
जबकि इंदिरा गांधी ने पांच खत लिखे थे zulfikar ali भुट्टो को इस बात का रिमाइंडर कराते हुए कि हमारी और आपकी कश्मीर को लेकर कुछ बात हुई है। क्या उन खतों के कोई जवाब नहीं आए थे?
उन्होंने कोई लिखा ही नहीं ना।
और सर आप इतने फिट कैसे रह पाए? नब्बे बरस की उम्र में भी आप बिना किसी सहारे के, बिना किसी ऐसी ज़रूरत के आराम से आप चल फिर पाते हैं, बढ़िया आपकी सेहत है।
हाँ, मुझे क्या पता है यार। <laughs>
हमारे पड़ोसी देशों के साथ संबंध कैसे हैं और नरेंद्र मोदी की सरकार में आप विदेश के साथ जो हमारी डील करने की नीति है उसको आप कैसे देखते हैं? कनाडा का विवाद आपके सामने ही है।
वो तो हमारे नेबरिंग कंट्री जो हैं इस मामले में बड़े होशियार हैं। वो कहते हैं नहीं चाइना होगा तो India दबा रहेगा।
अपनी ब्लैक स्क्रीन पर आप किताबवाला देखना शुरू कर चुके हैं। मेरा नाम दीपक है। किताबवाला की आज की कड़ी में हम भारत की अलग-अलग समय पर अलग-अलग देशों के साथ हुई ट्रीटीज़ पर यानी समझौतों पर बात करेंगे। इसमें दो तो उस वक्त की सुपर पावर्स हैं यानी कि रशिया और अमेरिका, और इसके अलावा एक पाकिस्तान के साथ, एक चाइना और एक श्रीलंका के साथ। अब इन पांच समझौतों के दौरान अंदर खाने की मीटिंग्स में क्या हुआ, हमसे क्या भूलें हुई जिनकी कीमत हमें आज तक चुकानी पड़ रही है, हम किस तरह इनको बेहतर कर सकते थे, और इन पांच मीटिंग्स के दौरान इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, जवाहरलाल नेहरू से जुड़ी और यहाँ तक कि मनमोहन सिंह से जुड़ी हुई भी तमाम इस तरह के ऐसे किस्से हैं जो हम आज सुनेंगे none other than A S Bhasin साहब से। अब यहाँ थोड़ा सा वक्त खर्च कीजिए। ए एस भसीन साहब 1935 बॉर्न है, 1993 में मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स से रिटायर हुए। 30 बरस का उनका अनुभव रहा जहां उन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की जो हिस्टोरिकल डिवीजन होता है यानी कि जो विभाग ये सब लेखा जोखा रखता है कि कौन सी मीटिंग हुई, कौन सी ट्रीटी हुई, क्या बात हुई, क्या ब्रीफ हुआ, क्या कॉन्फिडेंशियल पेपर था, इस सब पर उनकी नज़र रही है। उन्होंने ये किताब लिखी है। इस किताब का टाइटल है Negotiating India's Landmark Agreements. कीमत है नौ सौ निन्यानवे रुपये, पेंगुइन से आई है। पांच एग्रीमेंट्स को लगभग 400 पन्नों में समेटा गया है और इसका जितना अपेंडिक्स है उतने में एक पूरी किताब बन जाएगी। तो बहुत ऑथोरिटेटिव अकाउंट के साथ हम इस किताब पर तफसील से एग्रीमेंट्स के बारे में बात करेंगे। एस भसीन साहब, स्वागत है सर आपका। आपने वक्त दिया, मेरी आवाज़ आपको अच्छे से मिल पा रही है?
हाँ ना, मेरी खुशी है कि आपने भी टाइम निकाला और हम दोनों आपस में बात कर सके हैं।
Honour is all mine sir. सबसे पहले डिक्रीजिंग ऑर्डर से शुरू कर लेते हैं। 1987 का जो इंडिया श्रीलंका अकॉर्ड हुआ है उसका ऑफिशियल नाम है the India Sri Lanka accord 1987। उस पर आपने कहा है कि ये बासठ के बाद भारत की विदेश नीति की सबसे बड़ी डिजास्टर थी। इसका आपने कुछ एक एनेक्डोट में जिक्र किया है। मसलन आप कहते हैं कि नरसिम्हा राव की असहमति थी कि राजीव गांधी श्रीलंका के साथ समझौता ना करें। उधर जयवर्धने के पास, जो श्रीलंका के उस वक्त के राष्ट्रपति थे, उनके पास वहां के कैबिनेट कोलीग्स का, अपने प्राइम मिनिस्टर का भरोसा हासिल नहीं था, उनका समर्थन हासिल नहीं था। 1987 के अकॉर्ड को आप भारत की गलती क्यों मानते हैं और वो इतनी बड़ी डिजास्टर क्यों है आपके नजरिए से?
इसकी थोड़ी हिस्ट्री में जाना पड़ेगा पहले, क्योंकि 87 में यकदम एग्रीमेंट नहीं हुआ। इससे पहले काफ़ी अरसे से प्रॉब्लम चल रही थी। इनफैक्ट जो श्रीलंका की एथनिक प्रॉब्लम है बिटवीन तमिल एंड सिन्हाला, वो 1948 से ही शुरू हो गई थी, जब मुल्क आज़ाद हुआ था, जब वो दे, देश आज़ाद हुआ था। जो तमिल्स थे वो चौदह बारह साढ़े बारह परसेंट थे और जो सिन्हालाज हैं वो हैं seventy four percent of the population. और जब सिन्हाला को एक नेशनल लैंग्वेज डिक्लेयर किया गया तो तमिल को प्रॉब्लम हुई। उन्होंने कहा नहीं, हमारी लैंग्वेज को भी नेशनल लैंग्वेज डिक्लेयर किया जाए। अब तमिल सिर्फ 12% थे और 74% सिन्हाला थे, तो एक वाजिब था कि 74% की ही जो लैंग्वेज है वो नेशनल लैंग्वेज हो, और जो तमिल है वो सिर्फ तमिल एरिया में बोली जाती जो कि नॉर्थ और ईस्ट प्रोविंसेस थे, और उनमें उनको रीजनल लैंग्वेज का दर्जा हासिल था। तो there was no such problem. But Tamil को चूँकि ये ख्याल था कि हम इतने बड़े कल्चरल लोग हैं, हमारी लैंग्वेज क्यों पीछे रहे, तो अब हमने जब उनकी साइड लेनी शुरू की तो हमें ये देखना चाहिए था कि क्या इनकी जो डिमांड है पैरिटी विद सिन्हाला 74% के साथ वाजिब है या नहीं है। मेरे ख्याल से तो वाजिब नहीं थी, क्योंकि 74% is a very big number compare to 12% of the Tamils. But in any case Tamil का ये विचार था। तो हम पहले काफ़ी अर्सा तक इससे बाहर रहे। वो चाहते थे हम इसमें एंटर करें इस मामले में, क्योंकि हमने 71 में बांग्लादेश में इंटरवेंशन की थी in on behalf of the Bengali जो ईस्ट पाकिस्तानीज थे। तो उनका ख्याल था जो तमिल थे कि शायद India हमारी भी इसी तरह से सहायता करेगा और हम एक लहदा मुल्क बन जाएंगे, जो उनकी डिमांड भी थी, हर तरह से हमें फ़ायदा हो जाएगा। मगर India ने कहा कि ये इंटरनल प्रॉब्लम है, उसमें हमें नहीं घुसना चाहिए, ये अच्छी पॉलिसी थी। मगर क्या हुआ कि 1978 में जो जयवर्धने थे, जो प्रेसिडेंट थे श्रीलंका के, वो भारत आए थे उस वक़्त एक स्टेट विज़िट के ऊपर, और India में जनता पार्टी का राज था। इवन श्रीलंका में जयवर्धने से पहले जो प्राइम मिनिस्टर थी श्री मावो बंदारा नायके, उसने भी कोई थोड़ी ज़्यादतियाँ की थी अपने मुल्क में, जिसके के ये पीड़ित थे जयवर्धने साहब, उनके लड़के को भी अरेस्ट किया गया था। तो उन्होंने अपने एक भाषण में India में जब थे दिल्ली में, तो ये कह दिया कि हमारे यहाँ भी एक गाय और एक बछड़ा था। अब India में मिसेस गांधी थी और संजीव संजय था, तो उनका उससे इशारा नहीं था, मगर वो अपने इशारे कर रहे थे, अपनी बात दुख बता रहे थे। मगर इंदिरा गांधी जो उस वक्त पावर में नहीं थी, उसको लगा कि ये हमें भी बीच में ला रहा है। तो जब 1980 में, अब उन्होंने इस बात को याद रखा, और जब 1980 में वापस कांग्रेस की गवर्नमेंट आई और मिसेस गांधी प्राइम मिनिस्टर बनी, तो उन्होंने तमिल को ट्रेनिंग शुरू कर दी, उनके जो मिलिटेंट लोग थे उनकी ट्रेनिंग का प्रोग्राम बनाना शुरू कर दिया।
सिर्फ इसलिए क्योंकि उन्हें लगा कि उन्हें गाय कहकर उन्हें अपमानित किया गया है या बछड़ा कहकर संजय को।
हाँ, क्योंकि उसके अलावा पहले सारी पॉलिसी इवन इंदिरा गांधी के टाइम में यही थी कि हम इंटरवीन नहीं करेंगे, ये इनका इंटरनल मामला है।
हाँ।
मगर यकदम पॉलिसी का पलट जाना, जैसे ही मिसेस गांधी आए और उसके बाद यकदम आप उनके जो कैंप्स हैं ऑर्गेनाइज करना शुरू कर दें, उनको हथियार देना शुरू कर दें, उनको ट्रेनिंग देना शुरू कर दें, तो ये बात तो लगता है ना कि कोई ना कोई ऐसी बात हुई जिससे कि आपको पॉलिसी बदलनी पड़ी। मगर इमीडिएटली तो कोई प्रोवोकेशन थी नहीं, सिंपली यही था कि उनको इस बात का एहसास था कि उन्होंने मेरी बेइज्जती की है ऐसा कह के, और उन्होंने शायद, मैं यही कहूँगा कि और तो कुछ मुझे नज़र नहीं आती वजह, यही वजह नज़र आती है, और उन्होंने इस पॉलिसी को पलटा और अपना शुरू कर दिया इंटरवेंशन उसमें।
ठीक।
और जब वो उनकी देहांत हो गया तो उसका लड़का दो कदम आगे ही चला गया।
हम्म।
<clears throat> उसने तो बहुत ज़्यादा तौर से उनकी मदद करनी शुरू की।
लड़का यानी राजीव गांधी, जो कि इंदिरा की हत्या के बाद प्रधानमंत्री बने।
राजीव गांधी बड़े ज़ोर से उनकी हाँ सहायता शुरू कर दी। और अब इनमें कुछ लोग थे जो मिलिटेंट थे, जिन्होंने अपनी मिलिटेंटीज के पॉइंट ऑफ व्यू से ट्रेनिंग ले रखी थी हथियारों यूज़ में, औजारों के यूज़ में, और वो मार कुटाई करते थे। बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन थी, मगर सबसे जो डेडली ऑर्गेनाइजेशन थी वो एल टी टी थी, लिबरेशन टाइगर था तमिल ईलम। ईलम का मतलब है आज़ादी,
लिट्टे।
हाँ आज़ादी। तो उन्होंने मिलिटेंसी अख्तियार कर रखी थी और वो जो भी उनके ख़िलाफ़ बोलता था उसको मार देते थे, चाहे वो सिनाली हो चाहे वो तमिल हो। उनको इस बात का नहीं था एहसास कि ये तमिल हैं, हमारी सहायता करते हैं, हमारे लिए, मगर चूंकि वो उनको अपोज करते थे किसी बात के लिए भी, तो वो उसको मार देते थे। तो हमने भी, राजीव गांधी ने उनकी सहायता करनी शुरू कर दी, उनके सहायता इन द सेंस उनके बिहाफ पे श्रीलंका की गवर्नमेंट से बातचीत करनी, उनको कहना ये कर दो वो कर दो, ये उनको दियो। जब श्रीलंका उस बात पे चलता था तो एल टी टी मुकर जाते थे। एल टी टी अपने हिसाब से चलते थे कि उनको आज़ादी से कम कुछ नहीं चाहिए। मगर हमने श्रीलंका को, राजीव गांधी ने श्रीलंका को ये विश्वास दिलाया कि जब हम इनके बिहाफ पे बात करते हैं तो हम आपकी अखंडता को कायम रखेंगे, आपके कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर ही जो कुछ चाहिए हमें चाहिए। मगर एल टी टी का जो प्रोग्राम था जिसको हम सपोर्ट कर रहे थे, उनका प्रोग्राम आज़ादी था। तो जो भी वो कंसेशन देते थे श्रीलंका वाले, वो उसको रिजेक्ट कर देते थे।
Were they expecting a repeat of Bangladesh in Sri Lanka?
They had some expectation कि अगर हम ऐसी क्रिएशन सिचुएशन क्रिएट कर सकें जिस India मजबूर हो कि इंटरवीन करे, मगर हमारा ये प्रोग्राम रहा कि हम इसमें इंटरवीन नहीं करेंगे इनको तोड़ने के लिए, इनकी मदद के लिए यस, बट तोड़ने के लिए नहीं करेंगे। अब दोनों चीज़ों में आप एक को मदद कर रहे हैं उसको तोड़ने के लिए, उसका प्रोग्राम तोड़ने का है, उससे कम कुछ मानता नहीं है, और उधर आप उनको इंश्योरेंस देते हैं कि हम जो कुछ भी करेंगे आपके कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर होगा और आपकी जो टेरिटोरियल इंटेग्रिटी है वो मेंटेन रहेगी। हम आज़ादी के लिए, इन तमिल की आज़ादी के लिए नहीं लड़ रहे, आपको कह रहे हैं, मगर यहाँ कन्फ्लिक्ट पैदा हो गया। तो ऐसे चलते चलते ये हुआ कि जो तमिल थे एल टी टी, इन्होंने एक काफ़ी अच्छा भाग नॉर्थ का जो कि तमिल और पॉपुलेटेड था उस पर कब्जा कर लिया था। वहाँ पर एल टी टी की सरकार थी, श्रीलंका की सरकार नहीं चलती थी वहाँ पर। उसमें इन्हीं की कोर्ट चलती थी, यही रेवेन्यू कलेक्ट करते थे, यही जस्टिस देते थे, सारा कोई पुलिसिंग भी यही करते थे एल टी टी वाले। अब श्रीलंका को इनको हटाना था क्योंकि इनके मुल्क का हिस्सा वो कब्जा करके बैठे हुए थे, तो उन्होंने, क्योंकि फ़ौज से तो हट नहीं रहे थे, वो भी बड़े पावरफुल थे, तो उन्होंने कहा कि हम इनका economic बाइकाट कर, बाई ब्लॉकेड करते हैं। ख़ास करके उन्होंने पेट्रोल और डीजल वगैरह का ब्लॉकेड किया। और उनका ख्याल था कि अगर ये इनको पेट्रोल और डीजल नहीं मिलेगा, इनकी गाड़ियाँ नहीं चलेंगी। जब गाड़ियाँ नहीं चलेंगी, आजकल ज़माने में कोई गवर्नमेंट बगैर इन चीज़ के नहीं चल सकती। और ये काफ़ी देर तक चलता रहा। अब India ने कहा उनसे कि अगर आपने ब्लॉकेड कर किया तो ये तो गलत बात है, हम इन लोगों को कुछ चीज़ें भेजना चाहते हैं जिसमें पेट्रोल भी शामिल था, और वो हम बाई बोट भेजेंगे, और क्योंकि इनको तकलीफ़ हो रही है इनको बाई बोट भेजेंगे और ये जाके वहाँ पर बांटेंगे। श्रीलंका ने कहा अगर आपने देनी है, अव्वल तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ऐसी, मगर आपको जो कुछ भी देना है हमारी रेड क्रॉस को दे दीजिए और रेड क्रॉस इसको बांटेगी, आप नहीं बांटेंगे। हमारा मुल्क है, आप हमारे मुल्क में कैसे बांट सकते हैं। तो श्रीलंका वाले नहीं मान कि आप डायरेक्टली जाएं, ये नहीं हो सकता।
बिफर गए।
और उन्होंने जो बोट्स वाले थे उनसे भी कह दिया जो बोट इधर आएगी हम उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे। मगर इसके बावजूद भी India ने बोट्स में भेज दिए सामान।
अब इन्होंने श्रीलंका ने उनको वहाँ पर उतरने नहीं दिया और ये बोट वापस आ गई। जब वापस आ गई तो राजीव गांधी को बहुत बुरा लगा कि इतनी बड़ी हम कंट्री हैं और वो चौथी छोटी कंट्री है, उसने हमारी बात नहीं सुनी और हमें वापस। अगले दिन उन्होंने क्या किया कि उसको बाई एयर ड्रॉप कर दिए सर।
श्रीलंका सरकार ने मना किया कि रसद की सामग्री अगर आपको बांटनी है तो रेड क्रॉस के जरिए आइए, आप मत बांटिए।
जी,
राजीव गांधी को ये बात खराब लगी, इसलिए अगले दिन उन्होंने सरकार की बात की अवहेलना करते हुए खुद से रसद बांटना शुरू कर दिया।
खुद बांटना नहीं शुरू कर दिया, बल्कि बाई एयर ऊपर से ये हाँ आदेश दिया और बाई एयर इनको ड्रॉप किया गया, जो कि एक बहुत बड़ी चीज़ थी, बड़ी बड़ी घटना थी।
मतलब वो, हाँ, मतलब आदेश उनका था
अब श्रीलंका ने देखा कि India तुला हुआ है और हम इनके बगैर नहीं चल सकते, इसकी प्रॉब्लम जो भी हमारी इंटरनल प्रॉब्लम है, एथनिक प्रॉब्लम है, India को इन्वॉल्व करना ही पड़ेगा। तो उन्होंने फिर जयवर्धने ने राजीव गांधी से आपस में बात की और कोई इसकी डिस्कशन नहीं हुई, कुछ नहीं हुआ, एक एग्रीमेंट कर लिया गया। वो एग्रीमेंट किसी को पता नहीं था क्या है। जब एग्रीमेंट होना था उसने एक दिन पहले श्रीलंका ने, सॉरी राजीव गांधी ने, हमारी गवर्नमेंट ने जो तमिल थे वहाँ पर India में, उनको दिखाया, लीडर्स को, और उनको दिखाया और उनसे एक मीटिंग में दिखाया और उनसे उस वक्त वापस ले लिए जो कागज़ था। जब उन्होंने कहा हमें एक कॉपी दे दीजिए इस एग्रीमेंट की तो हम इसको अच्छी तरह पढ़ लें, तो उन्होंने कॉपी नहीं दी, वापस ले ली थी जो दी थी पढ़ने के लिए। एलटीटी इसके अगेंस्ट था बिल्कुल ही, क्योंकि मेन पार्टी तो एलटीटी ही था, एलटीटी बिल्कुल अगेंस्ट था। वो कहने लगे नहीं ये कैसे हो सकता, क्योंकि इसमें ये प्रोविज़न थी एग्रीमेंट के अंदर कि India will ensure कि जो एलटीटी के पास आर्म्स हैं वो सरेंडर करेंगे, अगर नहीं करेंगे तो हम फौज भेजेंगे, आईपी क्या भेजेंगे जो इनको सरेंडर करवाएगी। ये जो क्लास थी ये बड़ी गलत क्लास थी और एलटीटी इसके अगेंस्ट था और वो मान नहीं रहा था। अब एग्रीमेंट साइन होना था तो किसी तरह से उनको दिल्ली लाया गया और दिल्ली ला के उनको अशोका होटल में रखा गया और राजीव गांधी उनसे मिले। उसने कहा साहब ये हमें मंजूर नहीं है, प्रभाकरण थे उनके लीडर, उन्होंने कहा हमें ये मंजूर नहीं है, हम नहीं मानेंगे। श्री राजीव गांधी ने उनको समझाया कि नहीं ये आपके फ़ायदे की है और आप इसको मान जाइए, वो नहीं माना। फिर कुछ कहते हैं जो बाद में बात निकली कि इन्होंने तीन चार करोड़ रुपया ना तीस चालीस करोड़ रुपया देने की बात की एलटीटी को कि हम आपको देंगे जो आपके कार्डर्स हैं।
भारत सरकार ने, भारत सरकार ने बात की।
हैं भारत सरकार ने तीस चालीस करोड़ रुपया देंगे जो आपके जो कार्डर्स हैं जो हथियार जो आर्म सरेंडर करने से बेकार हो जाएंगे, उनको सस्टेन करने के लिए, उनको करने के लिए। तो उसने पैसे तो ले लिए मगर एग्रीमेंट को नहीं माना। जैसे ही वापस गया वो वाप अगेंस्ट हो गया और वहाँ जाके स्पीच दी उसने कि हम इसको नहीं मानेंगे, और उसने नहीं माना और इसके ख़िलाफ़ स्ट्रगल शुरू कर दी। अब I P के एफ को इंट्रोड्यूस किया गया। जो एग्रीमेंट हुआ था, मैंने आपको बताया ना, वो बड़ा एक हश हश एग्रीमेंट था, किसी को कुछ पता नहीं था क्या हो रहा है। और जब एग्रीमेंट साइन हो करने के लिए गए तो श्रीलंका में भी इसके कोई हामी नहीं था। जो प्राइम मिनिस्टर था वो अगेंस्ट था और कैबिनेट के मोस्ट ऑफ द मिनिस्टर भी इसके अगेंस्ट थे, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि दूसरी कंट्री की जो फ़ौज है वो हमारे यहाँ आए और हमारे प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करे। तो सारे मुल्क के अंदर उस वक्त हड़ताल थी, लोग भी अगेंस्ट थे, मुल्क में हड़ताल थी, शट डाउन था कंप्लीट, और इन्होंने एग्रीमेंट साइन किया वहाँ पर।
29 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी को।
उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सतासी को ये एग्रीमेंट कोलंबो में साइन हुआ। और जब जाने लगे राजीव गांधी दिल्ली वापस आने लगे, तो जब वहाँ पर उनको गार्ड ऑफ ऑनर दिया तो एक सिपाही ने, जो नेवल सिपाही था, उसने एक अपनी बंदूक के बट से उसको मारा, मगर राजीव गांधी ने देख लिया था आंख से, तो वो अपना सिर इधर कर लिया और बच गए, मगर उनको थोड़ा बहुत लगी ज़रूर, मगर बचा हो गया, ज़्यादा चोट नहीं आई। अब इस लोग वहाँ के भी अगेंस्ट थे, एल टी टी भी अगेंस्ट था और तमिल सारे अगेंस्ट थे, और जिनके लिए आप एग्रीमेंट कर रहे हैं वो भी अगेंस्ट हैं। I P K F introduce हो गई, I P K F वहाँ पर गई तो एल टी टी ने उसके ख़िलाफ़ मुकदमा प्रोग्राम शुरू कर दिया। एल टी टी, अब एल टी टी और इंडियन जो पीस कीपिंग फोर्स, इनमें लड़ाई होने लगी, क्योंकि जहाँ भी ये जाते थे वो कोशिश करते थे जो I P के वाले के अमन हो, और ये अमन नहीं होने देते थे। ये अपना एजेंडा मारने का जो कुछ भी था एल टी टी का, उसको जारी रखते थे। तो इन हालात के अंदर जो कोई बात आगे बढ़ नहीं पाई, बात आगे बढ़ नहीं पाई, और हमारे आदमी जो I P के एफ थे वो एल टी टी की लड़ाई में भी मरने शुरू हो गया आहिस्ता आहिस्ता, उनके भी मरते थे मगर इनका हमारे भी मरने शुरू हो गए। ऐसे करते करते जयवर्धने का जो टाइम था ख़त्म हो गया।
अच्छा,
अब आगे दूसरे प्राइम मिनिस्टर प्रधान, जो प्राइम मिनिस्टर प्रधान, वो प्रधान बन गए कंट्री के। जय
प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट बन गए। प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट बन गए।
प्रेसिडेंट अपने इलेक्शन जो हुए उसमें वो प्रेसिडेंट बन गए।
हम्म, हम्म, हम्म। फिर
और उन्होंने अपने इलेक्शन मैनिफेस्टो में कहा कि जिस दिन मैं प्रधान बनूंगा मैं I P का को वापस करूंगा।
उसने सबसे बड़ा जो काम किया India को डाउन करने के लिए, आईपी जो एलटीटी इनसे बात शुरू कर दी
हम्म,
कि आप क्यों लड़ रहे हैं, हम आपस में क्यों लड़ रहे हैं, हम लड़ रहे हैं तो ये India वाले तीसरी पार्टी जो है इसका फ़ायदा उठा रही है, और आपस में हम समझौता कर लेते हैं और India आईपी का कबाब, क्योंकि आईपी की एफ आई है आपको डिसार्म करने के लिए, वो डिसार्म की बात ही ख़त्म हो जाएगी जब हम आपस में फैसला करके कर लेते हैं और देन आईपी की ज़रूरत ही नहीं है। तो उन्होंने भी सोचा कि एज ए स्ट्रेटजी ये अच्छी चीज़ है और उन्होंने उसको रिस्पॉन्ड किया और आपस में बातचीत शुरू हो गई गवर्नमेंट की और एलटीटी की, जो दोनों दुश्मनी थे, दुश्मन थे एक दूसरे के। अब इनके आपस में बात शुरू हो गई। तो जो प्रेसिडेंट थे नए, उन्होंने कहा साहब अब तो हमारा अपना फैसला हो गया है, अब आपकी ज़रूरत नहीं है, आप जाइए। अब जब तक तो ये थे वहाँ पर राजीव गांधी, उनका साहब ये नहीं, अभी हमारा प्रोग्राम पूरा नहीं हुआ है, एलटीटी ने सरेंडर नहीं किए हैं आप, और आईपी के वहाँ पर इसीलिए आई हुई है और आपका फैसला कर। मगर ये चलता रहा, नहीं हुआ। मगर बाद में जब आईपीकेएफ का रहना पक्का ही हो गया था, तकरीबन काफ़ी अरसा हो गया था, तो हर वक्त बहुत प्रेशर शुरू कर दिया प्रेसिडेंट ने कि ये यहाँ से चले जाएं, और उसने कई तरह के हथकंडे अपनाए इस बारे में। हर महीने, हर दूसरे महीने एक आदमी को भेजता था प्राइम अपने फॉरेन सेक्रेटरी को या फॉरेन मिनिस्टर को दिल्ली कि जाके डेट लेके आइए, कब ये विड्रा कर रहे हैं, डेट लेके आइए, कब ये विड्रा कर रहे हैं।
अच्छा।
तो अल्टीमेटली कुछ बना नहीं, हमें विड्रा करना ही पड़ा और जो प्रॉब्लम थी वो वहीं की वहीं रह गई। और आईपीकेएफ के कितने आदमी मरे, कितने अफसर मरे, इसका एक विवरण इस किताब में दिया हुआ है। और हमने लिया क्या और दिया क्या, कुछ भी नहीं। वो प्रॉब्लम वहीं की वहीं आ गई, क्योंकि जैसे ही हम आए एलटीटी फिर बागी हो गया, एलटीटी फिर बागी हो गया अपनी ही गवर्नमेंट के साथ जिनसे वो बातचीत कर रहे थे, क्योंकि वो उनकी तो स्ट्रैटेजी थी कि आईपी को कैसे निकालना है। जब आईपीकेएफ चली गई तो एलटीटी फिर अपनी ही गवर्नमेंट जिसके साथ वो बातचीत कर रहा था उसके अगेंस्ट हो गया, और प्रॉब्लम जो थी वहीं की वहीं रही।
तो आपका कहना है कि उनको पढ़ना नहीं चाहिए था।
और हमारे आईपीकेएफ करके अपने आदमी मरवाए और कुछ नहीं निकला। और बदनामी लैदा हुई कि हमारे जितने नेबरिंग कंट्री थी उनको ये बड़ा बुरा लगा कि एक बड़ा कंट्री छोटी कंट्री के अंदर जाके अपनी फ़ौज भेज के अपने उनकी पॉलिसी को ख़राब कर रहा है, उनकी प्रॉब्लम को क्रिएट कर रहा है। तो वो डर गए कि India से डरना चाहिए।
अब चाइना जो आता है वहाँ पर हमारे सारे नेबर कंट्री में, वो तो हमारे नेबरिंग कंट्री जो हैं इस मामले में बड़े होशियार हैं। वो कहते हैं नहीं चाइना होगा तो India दबा रहेगा। इसका जो इम्पैक्ट हुआ वो रिवर्स हुआ।
अच्छा।
आप देख लीजिए, चाहे नेपाल है, चाहे बांग्लादेश है, चाहे कोई भी हमारे नेबरिंग कंट्री है, वो सारे के सारे पाकिस्तान है। चाइना के बलबूते पे हमें आंख दिखाते हैं।
वो एक के बदले। खैर उसकी कीमत बाद में बहुत ही दुखद तरीके से राजीव गांधी ने भी चुकाई, जब धनु नाम की एक सुसाइड बॉम्बर ने राजीव गांधी की जान ले ली थी 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे की वो तारीख।
हम्म।
अब चलते हैं सर सत्यासी से पंद्रह साल पहले, दो जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर, एक डिनर मीटिंग, zulfikar ali Bhutto और इंदिरा गांधी डिनर मीटिंग को छोड़ के अचानक से जाते हैं, उस भोजन को छोड़ करके, और कुछ बात करके लौटते हैं। इंदिरा गांधी उसके बाद पी एन हक्सर जो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे और पी एन धर साहब जो उनके सेक्रेटरी थे टू द प्राइम मिनिस्टर, उनको कुछ ब्रीफ देती हैं, लेकिन वो कहीं नोट नहीं किया जाता है। उसके बाद मेरे सामने आपकी किताब का ये कोट है, इंदिरा गांधी श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर को 7 अगस्त 1972 को लिखती हैं बंदरनायके को कि on the Indian side we felt that durable peace was not possible without a settlement on the Kashmir question. The president assured me that he would like to do this and seemed to accept himself called a line of peace on the border. However, he did not wish to make it public at present. क्या zulfikar ali भुट्टो 1972 के शिमला समझौते में कश्मीर की जो बॉर्डर लाइन थी उसको लाइन ऑफ पीस मानने को राजी हो गए थे? क्या हमारे लिए वो एक मिस्ड अपॉर्चुनिटी है जैसा कि आपने कहा?
लाइन ऑफ पीस तो थी, क्योंकि 1948 के बाद जब सीज फायर हुई तो वो एक line of line of control थी, सीज फायर लाइन थी, उसका उन्होंने उस वक्त उसको कह दिया इसको लाइन ऑफ कंट्रोल कर देते हैं। तो इतनी चेंज हुई। बाकी उन्होंने कहा कि अब मैं कोई फैसला नहीं कर, ये उसने एक शर्त थी दिल्ली आने के लिए, उनसे पहले से ही कह दिया था। और सोवियत यूनियन को भी कहा था, क्योंकि सोवियत यूनियन में वो ख़ुद भी गया था मास्को, और बाद में बातों से जो दिल्ली में बात हुई, शिमला में बात हुई, उससे पहले अजीज़ अहमद को भेजा और ये ख़ास कह दिया कि कश्मीर के ऊपर कोई इस वक्त हम फैसला नहीं कर पाएंगे, ये इसको हम मान लेंगे लाइन ऑफ कंट्रोल को इंटरनेशनल बॉर्डर, आज नहीं बाद में।
पर ये जो भाषा आपने भी कही ना कि समझौता नहीं कर पाएंगे, तिरानवे हजार उनके सैनिक हमारी कस्टडी में बंदी थे, हम उनके मुल्क, मतलब उनका मुल्क दो फाड़ हो चुका था, बांग्लादेश अलग और पाकिस्तान अलग, उसके बावजूद जो नेगोशिएशन की टर्म्स हैं, है ना, जो समझौते की कंडीशंस हैं, वो पाकिस्तान कैसे तय कर रहा था?
ये अजीब सी बात है कि पाकिस्तान डिस्कस कर रहा है, पाकिस्तान ले कर रहा है, उसने पहले से बताया। सबसे पहले हमारी कमज़ोरी ये थी कि जैसे ही लड़ाई ख़त्म हुई थी और हमने ये कह दिया कि हम आपसे बात करने के तैयार हैं कहीं पर किसी जगह पे और विदाउट प्री कंडीशंस।
दिसंबर 1971 में हमारी विक्ट्री के बाद हम वो पहले थे जिन्होंने पहल की कि पाकिस्तान आके हमसे बात करे।
हाँ, और हम बगैर कंडीशन के बात करने के लिए तैयार हैं। ये एक चिट्ठी हमने
zulfikar ali Bhutto,
जुल्फ़िकार अली, पहले तो हमने स्विस एम्बेसडर को दी थी, वो चिट्ठी नहीं दी थी, ज़बानी कहा था उसको, उसको ज़बानी कहा था, और उसने उसको कन्वे किया था वहाँ पर इस्लामाबाद में कि ये India चाहता है कि अब बातचीत हो, हम आपको करेंगे।
हाँ, वर्बली।
उसके बाद हमने एक चिट्ठी दी यूएन के सेक्रेटरी जनरल को और यूएन के सारे परमानेंट मेंबर्स को, जो सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबर थे, हम बात करना चाहते हैं पाकिस्तान से किसी जगह किसी वक्त और without pre condition, that is very important, without pre conditions.
अच्छा।
ये हमने कहा।
हम्म,
और पाकिस्तान ने जवाब मैं तो नहीं कहा, मगर वैसे अपने स्टेटमेंट में कहता रहा कि हम कश्मीर पे बात नहीं करेंगे, बाकी जो होगा देखा जाए। वो कहते, भुट्टो का ये कहना था जो प्रॉब्लम पिछले 25 साल में नहीं सॉल्व हो पाई वो 5 दिन की बातचीत में कैसे होगी, तो इसको हमें बाहर रखना चाहिए। उसने ये मैसेज मास्को में भी दिया और मास्को ने India को मैसेज दिया कि वो कश्मीर पे अब फैसला करेगा मगर आज नहीं करेगा, बाद में करेगा।
हम्म।
और आपको हैरानगी होगी कि even French government was interested. उन्होंने जब डीपी धार पेरिस गए थे तो उनसे भी कहा था कि आप कश्मीर को बाहर रखिए इन बातचीत से, अगर कश्मीर को रखा तो ये बाकी बातचीत भी नहीं आपकी हो पाएगी। तो हर तरफ से ये एडवाइस मिल रही थी कि ये इसको कश्मीर के का फैसला नहीं होने वाला, इसको अभी मत छेड़िए, बाद में। और जब फुल डेलीगेशन लेवल बात हुई पहली जुलाई को, I am sorry I am forgetting the date, दो जुलाई को, नो सॉरी डेलीगेशन लेवल पहली जुलाई को हुई थी।
दो जुलाई, दो जुलाई, दो जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर। अच्छा।
पहली जुलाई को जब बात हुई तो उसमें उन्होंने कहा था कि let it be a line of peace, let people come and go, बस इससे ज़्यादा कुछ कमिट करने के लिए वो तैयार नहीं थे।
हम्म,
और बातचीत जो थी तकरीबन फेल हो चुकी थी, हो गई। अब भुट्टो साहब बड़े परेशान थे कि मैं खाली हाथ जाऊंगा, लोग क्या कहेंगे, और हमारे 93,000 सोल्जर तो हैं ही हैं कब्जे में इनके, वो प्रिजनर भी हैं, और सारी ज़मीन भी, काफ़ी सारा एरिया वेस्ट पाकिस्तान में भी हमारे कब्ज़े में था।
हम्म, वापस क्या मुंह दिखाऊंगा।
तो उसको बड़ी परेशानी थी कि कुछ ना कुछ तो फैसला होना चाहिए था, नहीं हुआ। फिर उसने मिसेस गांधी से कहा कि साहब एक मिनट रात को मुझे आप 5 मिनट के लिए मिलिए, मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। तो वो एग्री कर गई। अब जो मैं तो वहाँ था नहीं, मगर जो वहाँ पर थे साहब, उन्होंने बाद में लिखा है कि suddenly During the course of the dinner दोनों उठे और एक कमरे में गए और कुछ देर के बाद वापस आ गए। अगर कोई एग्रीमेंट रिटर्न होता तो किसी स्टेनोग्राफर को बुलाते, वो फिर टाइप करता और वो साइन करते।
हम्म।
वो तो जाहिर था कि जैसे वो बाहर आए उन्होंने किसी को बुलाया ही नहीं अंदर। और मिसेस गांधी ने, it is on record, Mrs Gandhi ने आन कर दोनों को अपने जो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे अक्सर और जो सेक्रेटरी थे पी एन दार, उनको ब्रीफ किया कि क्या बातचीत हुई है। अब एक ये स्वाभाविक था कि दोनों एक नोट रिकॉर्ड कर लेते कि क्या बात हुई, मिसेस गांधी उनको क्या बताया। वो एक दो लाइन का जो नोट है वो परमानेंट रिकॉर्ड हो जाता और कभी भी कोई बात होती, क्या बात हुई तो ये बात हुई। मगर अब चूंकि रिकॉर्ड नहीं रखा गया।
तो इंदिरा ने मना किया था, इंदिरा गांधी ने, या इन्होंने अपनी मर्जी से ही नहीं रखा था?
नहीं नहीं नहीं, इंदिरा गांधी ने क्यों मना करना था? इंदिरा गांधी ने तो उनको बता दिया कि मेरी क्या बात हुई है। अब उसके बाद उनका काम है ना, एक इस small requirement of bureaucratic discipline कि जो भी बात हो उसको रिकॉर्ड करो, क्योंकि ये जो अफसर हैं ये तो हमेशा नहीं रहते, बदलते रहते हैं और रिकॉर्ड तो परमानेंट होता है, कभी भी इसको आप रेफर कर सकते हैं।
कौम की उम्र व्यक्ति की उम्र से ज्यादा होती है।
हम्म?
कौम की उम्र व्यक्ति की उम्र से ज्यादा होती है।
हाँ, तो record is something which is unique in itself. वो चाहे सौ साल गुजर जाए वो रिकॉर्ड परमानेंट रिकॉर्ड रहता है। आज भी हम हिस्ट्री लिखते हैं तो रिकॉर्ड के बेसिस पे लिखते हैं जो कि हमारे पास अवेलेबल है। अब ज़बानी क्या उसके अलावा होता है वो कोई लिखता है अपनी किताबों में तो मालूम पड़ता है, अदरवाइज नहीं मालूम पड़ता। मगर बेसिक जो चीज़ है आर्काइवल जिसे कहते हैं मटेरियल, वो है रिकॉर्डिंग ऑफ गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स। उसकी उनको चाहिए था, वो उन्होंने नहीं नहीं कहा, पर क्यों नहीं किया अब इसका कोई नहीं एक्सप्लेनेशन दे सकता। और पाकिस्तान ने बाद में कह दिया साहब कोई डिस्कशन, कोई बात, कोई डिस्कशन हुई थी मगर कोई फैसला नहीं हुआ था, कोई ऐसा एग्रीमेंट नहीं हुआ है। और मिसेस बेनज़ीर भुट्टो जो उस वक्त शिमला में थी उनके अपने बाप के साथ, उसको सब कुछ मालूम था। जब वो प्राइम मिनिस्टर बनी थी उसने भी उस वक्त कहा कि नहीं कोई एग्रीमेंट नहीं हुआ था।
जबकि इंदिरा गांधी ने पांच खत लिखे थे zulfikar ali भुट्टो को इस बात का रिमाइंडर कराते हुए कि हमारी और आपकी कश्मीर को लेकर कुछ बात हुई है। क्या उन खतों के कोई जवाब नहीं आए थे?
उन्होंने कोई लिखा ही नहीं ना, पहले जवाब तो आया होगा जो भी पॉइंट रेज किए उनका, मगर उन पांचों लेटर्स में उन्होंने कभी भुट्टो का रिमाइंड नहीं कराया कि तुम्हारी हमारी क्या बात हुई थी, कि तुमने मेरे से ये प्रॉमिस किया था, क्यों तोड़ रहे, क्यों नहीं मान रहे। उसने एक दफ़ा भी नहीं कहा। जब उसने नहीं कहा तो उसको क्या ज़रूरत है इसको रेफर करने की।
आप देखिए ना, अगर मैं कोई लिखता हूँ तो उसके जवाब में कोई कह सकता है, उसको तो सूट करता था कि कुछ ना कोई बोले इसके बारे में। तो जब मिसेस गांधी ने चिट्ठियाँ लिखी और वो उस वक्त तक अपने कश्मीर की बात पे वापस आ गया था, उसने भाषण देने शुरू कर दिए थे कश्मीर के ऊपर, और मिसेस गांधी का अपने लेटर में उनको रिमाइंड कराती, आपने मेरे ये प्रॉमिस किया था और आप आज फिर वही पुराने चीज़ों पे पुराना राग राग रागने लग गए हैं, ये बात ठीक नहीं है। तो वो जवाब में कुछ कहता, इन्होंने तो मेंशन ही नहीं किया।
सर, क्या एक संभावना ये नहीं है कि इस तरह की कोई बातचीत हुई ना हो? क्या हुई?
नहीं, बात तो हुई है ना आफ्टर जब
1995 का जो आर्टिकल की आप जिक्र करेंगे, जो उन्नीस सौ पचानवे का आर्टिकल है इसमें
जी हाँ, बाद में जो डीपी पी एन धार थे उन्होंने उन्नीस सौ पचानवे में एक आर्टिकल लिखा, उसमें उन्होंने कंफर्म किया, हाँ टाइम्स ऑफ इंडिया में कंफर्म किया कि बातचीत हुई और उसने हमें ब्रीफ भी किया, ये भी उन्होंने कंफर्म किया।
अच्छा, टाइम्स ऑफ इंडिया में, अब उसका कोई मतलब नहीं रहा फिर।
मगर उन्होंने ये नहीं लिखा कि मैं क्यों हमने रिकॉर्ड नहीं किया, ये तो उन्होंने कहा अपने आर्टिकल में
अच्छा,
कि ब्रीफ किया,
कि इंदिरा जब आई है डिनर से, मतलब मिलकर के भुट्टो से, तो उन्होंने बताया कि मेरी कश्मीर पर बात हुई है।
हाँ। ब्रीफ किया, तो बात तो हुई है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। अब क्या बात हुई है वो प्रॉब्लम है।
ना तो ज्यूरी इज आउट कि क्यों हम pre condition, without any pre condition हम समझौता करने को राजी थे, क्यों इस बात की कोई नोटिंग नहीं हुई कि जब zulfikar ali भुट्टो ने ये कहा है कि कश्मीर का हम समाधान की ओर सोच सकते हैं, तो आज जो कुछ हम देख रहे हैं या जो उसके बाद हमने कुछ देखा, कारगिल देखा, हमने पुलवामा देखा, उस सब के, उस सब पर बंद, वहीं पर वो the Pandora box should have, would have closed by then.
देखिए, जहाँ तक भुट्टो था उसका बिल्कुल क्लियर था, उसने कह दिया था जिस प्रॉब्लम का पिछले 25 साल में हल नहीं हुआ निकला, उसका पाँच दिन में नहीं निकलने वाला।
अब छिहत्तर साल हो गए तब भी नहीं निकल पा रहा है।
अब वो बात लहदा है और उस वक्त की बात कर रहे हैं, उस वक्त तो 25 साल हो गए थे, नहीं हुआ फैसला तो आज पाँच दिन में नहीं होने वाला। तो वो तो पहले दिन से क्लियर था कि इस पर कोई फैसला नहीं होगा और वो बातचीत करने के लिए भी तैयार नहीं था, क्योंकि उसने पहले से ही कह दिया था कि इस पर कोई बातचीत नहीं होगी। और हमें जो सलाह मिली थी फ्रांस से भी, इवन ये जो श्री सॉरी मास्को से भी जो सलाह मिली थी वो यही थी कि इसको अभी मत छेड़िए।
अच्छा ठीक, किताब पर लौटेंगे पर थोड़ा आपके जीवन के भीतर जाना चाहता हूँ। आप 1935 बॉर्न हैं, 1935 का साल।
<laughs>
आ, आपने आज़ादी देखी है, आपने वो ट्राइस विद डेस्टिनी, भाग्यवधु से चिर प्रतीक्षित भेंट वाली जो स्पीच है नेहरू की, आपने उसके बारे में ज़रूर पढ़ा है, सुना होगा। आपकी क्या स्मृतियां हैं 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की?
हमारी क्या है, हम तो रिफ्यूजी हो गए थे। हम लकीली दो तीन दिन पहले पार्टीशन से आगे थे देहरादून रिफ्यूजी कैंप में, रावलपिंडी से।
कहाँ से?
मेरा भाई जो था, हमारा हेड ऑफ the family था। मेरे फादर की डेथ हो गई थी 1944 में, और वो काफ़ी अर्से तक ये कहते रहे नहीं हम नहीं जाएंगे, हम यहीं रहेंगे।
अच्छा।
मगर सडनली एक दिन 10-11 अगस्त की बात है, वो दोपहर में घर आ गए जो कि कभी नहीं आए थे, और रस्सियाँ लेकर आए और कहा चलो आज शाम को हम जाना है और अपना सामान बांधो। ये एक बड़ी अजीब सी बात हो गई थी, सडनली हुई, और हमने फिर सारा सामान, मैं तो बच्चा था उस वक़्त 12 साल का, सब घर वाले भी हैरान हो गए और सब ने तैयारी शुरू कर दी।
बारह साल।
और शाम ही को, उसी दिन शाम को ही हम स्टेशन पहुँचे। गाड़ी बड़ी मुश्किल से अंदर गाड़ी में घुसे, गाड़ी तो भरी हुई थी खचाखच, बैठने का सवाल ही नहीं, कहीं ज़मीन पे बैठ गए, कोई कैसे बैठ गया, और आ गए, सेफ आ गए, यही शुक्र है। और रिफ्यूजी कैंप में हमें भेजा गया जो देहरादून के पास प्रेम नगर था, और वहाँ पर रहे पाँच छः महीने। फिर मेरे भाई दिल्ली में आ गए और मैं भी दिल्ली में आ गया, तो फिर लाइफ शुरू हुई। मगर ये एक ऐसा दिन था, ऐसा प्रॉब्लम थी, ऐसे दिन थे जिसमें सिवाय मुसीबतों के कुछ भी नहीं था। खाने की, कैंप में खाने की प्रॉब्लम थी, रहने की प्रॉब्लम थी, हर तरह की प्रॉब्लम। आपको पता कैंप में एक आदमी तो होता नहीं, हज़ारों आदमी थे वहाँ पर, जगह छोटी थी।
आपने तो किताब भी लिखी उस पर,
हाँ, मैंने एक किताब भी लिखी और ये भी लिखा था कि some called it partition some freedom.
some called it freedom.
अब जो रिफ्यूजी हैं वो जब भी बात करते हैं ना, कहते हैं सिंस पार्टीशन, मगर जो इस तरफ के लोग हैं जो पार्टीशन से इफेक्ट नहीं हुए, वो कहते हैं सिंस Independence.
रेफरेंस, संदर्भ बिंदु अलग अलग हैं जिन्होंने जैसा भोगा है।
हाँ, दोनों का जो बेंच मार्क है वो लहदा लहदा है। जो पंजाब से रिफ्यूजी हो के आए, पंजाब से दूसरी जगह से, उनके लिए पार्टीशन लफ्ज़ जो है ना उनके दिमाग में घुसा हुआ है, और जो इधर के हैं उनके लिए तो आज़ादी का था, वो आज़ादी मना रहे थे, तो वहाँ लोग मर रहे थे। तो बेंच मार्क आरे का लहदा होता है।
अच्छा, और सर आप इतने फिट कैसे रह पाए? नब्बे बरस की उम्र में भी आप बिना किसी सहारे के, बिना किसी ऐसी ज़रूरत के आराम से आप चल फिर पाते हैं, बढ़िया आपकी सेहत है।
अब मुझे क्या पता है यार <laughs> इसके लिए मैंने कोई दवाई तो खाता नहीं।
फिर भी हाँ, मतलब कोई ऐसे रूटीन जैसे मॉर्निंग वॉक का या भोजन का या
नॉर्मल लाइफ में करता हूँ, बिजी रहता हूँ, अपना लिखता पढ़ता रहता हूँ। मेरे पास वो इन चीज़ों के लिए, फालतू चीज़ों के लिए टाइम ही नहीं होता।
इंस्टाग्राम चलाते हैं आप?
हुँ?
इंस्टाग्राम एक ऐप है,
ना ना, मैं ये इंस्टाग्राम और ये ट्विटर क्विटर ये मेरे बस का नहीं है, मैं अपना टाइम ज़ाया नहीं करता इन चीज़ों पे।
ट्विटर, सिर्फ व्हाट्सएप।
व्हाट्सएप तो एक मैसेज देने की बात है ना एक दूसरे को, ये कोई दुनिया को तो नहीं देते मैसेज ना हम, आपस में जो काम की बात है वो करते हैं, वो तो और चीज़ है, वो तो लाइक
हाँ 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 करेक्ट। जैसे टेक्स्ट मैसेज था या ईमेल था, वैसी जगह व्हाट्सएप ने।
हाँ ये मेल की तरह से है, ये सिंप्लीफाई हो गया। मगर बाकी जो है सोशल मीडिया मैं ना पढ़ता हूँ, ना टाइम वेस्ट करता हूँ, ना मैं उसमें एंटर करता हूँ।
अच्छा सर, जैसे आपने India–China पर किताब लिखी है, भारत और पाकिस्तान की जो दस वॉल्यूम में आपने पूरी उसकी हिस्ट्री निकाली है, है ना? तो और जुडिशरी और इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड जो चीज़ें हैं उसको एक बहुत एक पर्दे के साथ रखा जाता है कि कोई कॉन्फिडेंशियल चीज़ें डिस्कस हुई हैं, कोई ऐसी बातें डिस्कस हुई हैं जो पब्लिक डोमेन में नहीं आनी चाहिए। तो आप जब इन किताबों को तैयार कर रहे थे, आप लिख रहे थे, इसकी रिसर्च कर रहे थे, तो इस दौरान कोई ब्यूरोक्रेटिक, कोई लाल फीताशाही, कुछ ऐसा आपको अनुभव हुआ कि आपको रोका गया हो, कोई चीज़ पर एम्बार्गो लगाया गया हो?
नहीं नहीं, ऐसे नॉर्मली जुडिशरी का तो इसमें कोई दखल ही नहीं है।
हम्म
इस मामले में जुडिशरी का कोई दखल नहीं है। जहाँ तक ब्यूरोक्रेटिक है वो होता है कभी कभी। एक दफ़ा हुआ था जब मैं चाइना के डॉक्यूमेंट्स कर रहा था, तो मैंने फिर फॉरेन सेक्रेटरी थे उस वक्त, विदेश मंत्री, विदेश सचिव जयराम,
हम्म। एस जयशंकर?
हाँ जयशंकर साहब थे, तो उनसे मैंने मीटिंग मांगी, उन्होंने मुझे मीटिंग दी और मैंने उनको बताया कि ये प्रॉब्लम है।
अच्छा।
उन्होंने कहा नहीं नहीं, आप बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, इम्पोर्टेंट काम है और ये सबके फ़ायदे का है, आप करिए, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उन्होंने मुझे इंश्योरेंस दी और मैंने फिर काम किया और जो मेरी प्रॉब्लम छोटी मोटी थी वो हट गई। तो मैं उनका आभारी हूँ कि उन्होंने इंटरवीन किया और मुझे इतना हौसला दिया कि मैं काम कर सकूँ।
हाँ, और वो हौसला हम लोगों को भी खूब आपकी किताबों से मिल रहा है। आखिरी सवाल है इस बातचीत का, दो हज़ार आठ का जो सबसे लेटेस्ट अकॉर्ड है, है ना, इंडिया यूएस का, एक तो हमने बहत्तर में किया, जब पहली बार हम नाम की जो नॉन अलाइन मूवमेंट था, गुटनिरपेक्ष की जो नीति थी, उससे हम हटे और हम रशिया के साथ खड़े दिखते रहे, है ना, अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर की। उसके बाद जब हमने 2008 में अमेरिका के साथ न्यूक्लियर वाली डील की, उसकी बहुत एक विरोध भी रहता था, अखबारों में हेडलाइन छपा करती थी, वाम का विद्रोह। तो 2008 में ये कैसे घटित हो रहा था सब कुछ? 2008 में क्या हो रहा था? इंडिया और यूएस के बीच में जो अकॉर्ड था उसमें आप एक अफसर का नाम लेते हैं, मैं अगर गलत नहीं हूँ, कोंडोलीजा रीका का, कोंडोलीजा रीका जो यूएस की सेक्रेटरी थी, आपने उनका बड़ा जिक्र किया है। क्या मीटिंग हो रही थी हिंदुस्तान में उस दिन, क्या घट रहा था उस बीच में?
हिंदुस्तान को तो बहुत प्रॉब्लम थी इस एग्रीमेंट के पहले, क्योंकि हमें कोई भी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी नहीं देता था। हम किसी से मांगते थे वो देता ही नहीं था। 1974 में जब हमने पहला टेस्ट किया था, जिसको हम पीसफुल टेस्ट कहते हैं, उस दिन से हमारे ख़िलाफ़ प्रतिबंध लगे हुए थे कि हमें कोई भी टेक्नोलॉजी नहीं देगा न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, और ना ही जो जिस नॉट ओनली अमेरिका नहीं देगा, कोई भी कंट्री नहीं देगा। और आज का जैसे जैसे टाइम निकलता गया, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी फॉर डेवलपमेंट बड़ी इंपॉर्टेंट होती गई। और there are also certain technologies, dual use technology, जो कि आर्मी के लिए भी यूज़ हो सकती है और सिविल के लिए भी, वो भी नहीं मिलती थी। तो हमारे लिए ये जो एग्रीमेंट था बहुत ज़रूरी था, बहुत इम्पॉर्टेंट था। इससे हमें ये बड़ा फ़ायदा हुआ कि हमें जो हमारे पास प्रतिबंध लगा हुआ था कि आप किसी से कोई आपको टेक्नोलॉजी नहीं देगा, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी नहीं देगा, उन्नीस सौ चौहत्तर के टेस्ट के बाद से, तो वो हमें मिलना शुरू हो गया।
1998 के टेस्ट के बाद से। अच्छा, चौहत्तर वाला, हाँ हाँ।
दूसरा अमेरिका का इंटरेस्ट था कि हमारे रिएक्टर बिकेंगे, वो रिएक्टर तो बिके नहीं, क्योंकि उसमें प्रॉब्लम खड़ी हो गई कि लाइबिलिटी की, कि कल कोई एक्सीडेंट हो जाता है न्यूक्लियर तो उसका कौन जिम्मेवार होगा, कौन उसका हर्जाना देगा। कंपनियां जो बनाती हैं वो तो देने को तैयार नहीं थी, और गवर्नमेंट ने कहा हम क्यों दें, जो कंपनी का माल है, जिस कंपनी का वो ले। तो इस बात से मामला बढ़ता गया और आज दिन तक कोई भी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, न्यूक्लियर रिएक्टर नहीं आया है अमेरिका से, ना ही कोई लगा है। बट गवर्नमेंट ने इसकी एनर्जी को पूरा करने के लिए सोलर एनर्जी पे जोर देना शुरू कर दिया है। अब सोलर एनर्जी को काफ़ी उत्साह मिल रहा है और नो सोलर पैनल लग रहे हैं, सोलर एनर्जी आ रही है। काफ़ी ज़्यादा हमारे यहाँ जो एनर्जी की रिक्वायरमेंट है वो सोलर एनर्जी से पूरी हो रही है। मगर न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की बहुत ज़रूरत थी, वो मिल गई। अब हमारे पास जो प्रबंध, जो बैन लगा हुआ था कि हम न्यूक्लियर, कोई भी कंट्री हमें न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी नहीं देगा, वो हट गया। हम जो थे घटों में, वो घटों से बाहर आ गए। हमें ये फ़ायदा हुआ। अमेरिका को फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ वो और चीज़ है। <laughs>
लेकिन उनकी सीनेट ने ज्यादा मजबूती समर्थन दिया था बजाय हमारी लोकसभा के। उनकी सीनेट के यहाँ जो वोटिंग हुई है उसमें ज्यादा मजबूत समर्थन दिखता है बजाय हमारी लोकसभा के जैसे जो वोटिंग
समझा नहीं। नहीं नहीं, उन्होंने देखिए, उन्होंने की हमने बड़ा क्लियर कह दिया था कि हमें क्लियर कट एग्रीमेंट चाहिए, कोई इसमें कंडीशन नहीं चाहिए, इस कंडीशन में देंगे इसमें नहीं देंगे, तो हाँ, विदाउट एनी प्री कंडीशन और लेटर कंडीशंस, क्योंकि ये काफ़ी अपोजिशन थी अमेरिका के अंदर और ख़ासकर स्टेट डिपार्टमेंट के अंदर कि इनको क्यों हम दे रहे हैं छूट।
विदाउट एनी प्री कंडीशन।
क्योंकि कल ये फिर बम बनाएंगे, क्योंकि 98 में हमने बम बना दिया था और फिर ये उसको टेक्नोलॉजी को जो न्यूक्लियर फ्यूल है उसको यूज़ करेंगे बम बनाने के लिए। तो हमने ये कह दिया था कि हम जो भी हमारे और उससे एग्री कर गए थे कि हम अपने सारे जो रिएक्टर्स हैं उनको दो हिस्सों में बांटेंगे, एक सिविल के लिए एक मिलिट्री के लिए।
एक मिलिट्री एक सिविल,
सिविल वाले जो हैं वो I A E A, International Atomic Energy Agency के पास रजिस्टर्ड होंगे और वो इसका ध्यान रखेंगे कि हम उसको मिसयूज़ नहीं करेंगे, मगर जो मिलिट्री यूज़ किया वो हम किसी को नहीं इंस्पेक्ट करने देंगे। तो ये एश्योरेंस हमने दे दी थी। इसकी बेसिस के ऊपर आगे बात चली और इसी बेसिस के ऊपर अमेरिका ने अपने कानून भी बदले और इसी बेसिस पे न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप ने हमें जो अनुमति दी कि हम न्यूक्लियर ट्रेड कर सकते हैं।
अनुमति थी। अच्छा सर, जैसे आपने तो ये पूरा इतना लंबा दौर देखा ही है, है ना, 1993 में तो आप रिटायर ही हो गए थे। तो भारत की जो विदेश नीति है, अभी जो मौजूदा सरकार है मोदी 3.0 या मोदी 1.0 से अगर हम शुरू करें, तो आप इसको कैसे देखते हैं? एस जयशंकर की विदेश नीति पर आपकी क्या कमेंट्री है? किस तरह से आज की भारत पॉलिसीज के ऊपर, क्योंकि आलोचक बार बार ये ध्यान दिलाते हैं अखबारों में कि आपके पड़ोसों पड़ोसी देशों के साथ आपके संबंध खराब हो रहे हैं। मुइज़्ज़ू मालदीव में इस बात पर वोट जीत कर आए कि हम बाहर कर देंगे यहाँ से India को। आ, नेपाल के साथ केपी ओली जो है वो चाइना समर्थक माने जाते हैं, या बांग्लादेश में अभी तख्ता पलट होकर ही चुका है, हम अभी खबर देख रहे थे। श्रीलंका के साथ अभी चूंकि वहाँ वोटिंग हुई है तो वहाँ पर भी एक लेफ्ट प्रेसिडेंट है। तो हमारे पड़ोसी देशों के साथ संबंध कैसे हैं और नरेंद्र मोदी की सरकार में आप विदेश के साथ जो हमारी डील करने की नीति है उसको आप कैसे देखते हैं? कनाडा का विवाद आपके सामने ही है,
ये मोदी जी का जयशंकर को विदेश मंत्री बनाना एक बड़ी उपलब्धि थी कहूँगा, क्योंकि उनको इतना तजर्बा है फॉरेन पॉलिसी का कि सारी उम्र ही उन्होंने फॉरेन पॉलिसी में करते हुए गुजारी।
कैसे?
तो ऐसा अनुभवी आदमी कहाँ मिलता है। जितने भी पहले आते थे, जितने हमारे पहले फॉरेन मिनिस्टर हैं, उनका कोई ख़ास ज़्यादा एक्सपीरियंस तो नहीं था ना प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। They were not dealing in diplomacy, they were generally aware of diplomacy, they generally aware of relationship. अब इनका ये एडवांटेज है जयशंकर का, एक तो हर चीज़ को जानते हैं कि बैकग्राउंड में क्या है, कहाँ पर क्या प्रॉब्लम हुई थी, कहाँ पर क्या कमी रह गई थी, कहाँ पर क्या बेशी रह गई थी हुई है। तो उनको पूरा बैकग्राउंड है हर चीज़ का।
किसी के ब्रीफ की जरूरत नहीं है, किसी के ब्रीफ की जरूरत नहीं है।
हुँ? किसी की ब्रीफ की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये खुद ही उन्हीं चीज़ों में से निकले हैं।
और एक इनका जो विज़न है वो मुझे लगता है, मैं पिछले इनके सारे इंटरव्यू वगैरह देखता रहता हूँ, लगता है कि काफ़ी ब्रॉड है और उनको मोदी ने साहब ने, ने खुली छूट दे रखी है, आप अपने अनुभव के हिसाब से जो भी उचित समझते हैं वो कीजिए। और जैसे वो द- सारी दुनिया में घूमते हैं और हर एक चीज़ से बात करते हैं और आज तक उन्होंने कोई कंट्रोवर्सी रेज नहीं की किसी चीज़ में, किसी ने कहा साहब इन्होंने गलत कहा या सही कहा, ये बड़ी भारी चीज़ है हर एक, क्योंकि इनको बैकग्राउंड है हर चीज़ का।
तो आपके हिसाब से अभी जो हमारी पॉलिसी उसमें कोई टैक्टिकल शिफ्ट आप देख रहे हैं जो पुराने दौर में चलता था उससे कुछ अलग हमारी इस
हाँ, अलग तो देखिए हर आदमी अपनी अपनी हिसाब से काम करता है, तो थोड़ा सा तो आ ही जाता है automatically how you look at it. मैं किसी चीज़ को किससे कैसे देखता हूँ, आप कैसे देखते हैं, इट डिपेंड करता है। और टाइम चेंज हो गया है, पहले टाइम और था, आज टाइम और है। उस वक़्त के टाइम के मुताबिक उस वक़्त की पॉलिसी ठीक थी या गलत थी उसको कहना बड़ा मुश्किल है आज, मगर आज की पॉलिसी आज के टाइम से अगर देखा जाए तो बिल्कुल ठीक है।
आज की पॉलिसी आज के टाइम से। ऑन दैट नोट बहुत शुक्रिया सर, आपने इस बातचीत के लिए वक्त दिया। मैं दो चैप्टर जानबूझकर छोड़ रहा हूं ताकि कुछ रस कुछ सुख आपके भी पांति आए, जिसमें एक चैप्टर है India-China Agreement 1954 का और 1971 की जो इंडियन सोवियत पीस ट्रीटी है उसके बारे में, ताकि वो दो चैप्टर आप किताब खरीद कर पढ़ें। किताब का नाम जैसा कि मैंने पहले बताया, Negotiating India's Landmarks Agreements. इस किताब की कीमत है नौ सौ निन्यानवे रुपये। इसे पेंगुइन प्रकाशन ने छापा है। जाते जाते बस ये बता कर जाइएगा सर प्लीज़ कि इतने सारे एग्रीमेंट्स हुए हैं, इतनी सारी ट्रीटीज़ हुई हैं, आपने इन पांच को ही चुना, तो उसकी कोई खास वजह है?
हाँ, खास वजह तो थी, अदरवाइज कोई भी हो सकते थे।
करेक्ट।
क्योंकि एक देखिए 2000, एक तो उन्नीस सौ चौवन है, दूसरा 2008, इतने गैप है। तो मैंने वो पांच एग्रीमेंट चुने जिनका कि असर बाद के रिलेशन पे अच्छा या बुरा पड़ा, ये देखने के लिए। अब देखिए उन्नीस सौ चौवन का एग्रीमेंट है, इसका जो हुआ एग्रीमेंट, इसका कोई फ़ायदा हमें नहीं हुआ, चाइना को हुआ। क्योंकि हमें उस वक्त क्यों एग्रीमेंट करना पड़ा, क्योंकि चाइना ने हमारा जो फंक्शनिंग था Tibet के अंदर वो दोबर कर दिया था। हमारे जो जो वहाँ पर ट्रेड एजेंसी थी, रिप्रेजेंटेटिव ऑफिस था, उनका फंक्शनिंग ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो चुका था। और हमने इनिशिएट किया एग्रीमेंट के लिए, चाइना को कहा कि चूँकि प्रॉब्लम हो रही है इसलिए let us have an agreement, fresh agreement, और ताकि आगे से प्रॉब्लम ना हो। उम्मीद तो ये थी कि आगे से नहीं होगी, तो एग्रीमेंट हमने कर लिया। एग्रीमेंट सारा का सारा चाइना की शर्तों पे हुआ, जो चाइना चाहता था वही हुआ, हम चाहते थे वो कुछ नहीं हुआ।
और बाद में हमारे functioning of our trade agencies and also our representative office became almost impossible. जो हमारी उम्मीद थी कि एग्रीमेंट के बाद फंक्शनिंग जो है वो नॉर्मलाइज हो जाएगी, फैसिलिटेट हो जाएगी, वो नहीं हुआ, वो ख़राब ही होता गया। तो उसका एग्रीमेंट का हमें कोई किसी तरह से भी फ़ायदा नहीं हुआ, इसका रिलेशंस के ऊपर एडवर्स इम्पैक्ट पड़ा। अब सोवियत यूनियन ले लीजिए, अब सोवियत यूनियन ने हमें खुद ऑफर दी 1969 में एक, एक एग्रीमेंट करिए, डिफेंस एग्रीमेंट की।
वो लोग एशियन यूनिटी बनाना चाह रहे थे पूरी चाइना
वो चाइना के ख़िलाफ़ उनका चक्कर था, वो चाइना के अपना दुश्मन समझने के साथ उनके चाइना के साथ उनकी गड़बड़ रिलेशन ख़राब हो गए थे, वो चाइना को घेरना चाहते थे और इतना बड़ा मुल्क इंडिया का वही वहाँ पर था जो उनको कुछ कर सकता था, मजबूत दावेदार था।
और सुओ मोटो था उनका, एक मजबूत दावेदार,
अब उन्होंने 1969 में जब हमें किसी कोई ख़तरा नहीं था, एक ट्रीटी ऑफर करी। हमारे जो राजदूत थे मास्को में डी पी धार, वो काफ़ी इसके फेवर में थे और वो आए दिल्ली में और उन्होंने जो विदेश मंत्री थे दिनेश सिंह उनसे मुलाकात की और काफ़ी कन्वर्सिंग की, मगर एग्रीमेंट उस वक्त नहीं हो पाया, चलता गया मगर ख़त्म भी नहीं हुआ। 1971 में जब हमारी प्रॉब्लम बढ़ी पाकिस्तान के साथ और ये डर था कि चाइना जो है पाकिस्तान के साथ मिलके हमारे ऊपर प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, बिकॉज हम इन्वॉल्व हो रहे थे बांग्लादेश में, तो हमें ज़रूरत पड़ी तो हमने एग्रीमेंट किया। अब हमारे रशिया ने क्यों हमें एग्रीमेंट देने की बात की 1969 में, ये एक बड़ी अजीब सी बात है।
और खुद से ही बोला कि आप आइए,
हाँ, खुद से बोला। इसकी जो भेंट है वो 71 के बाद खुला, लड़ाई के बाद। जब 1971 की युद्ध ख़त्म हो गया और 1972 फरवरी में डीपी धार, जो इस वक्त नए पॉलिसी प्लानिंग कमेटी के चेयरमैन थे दिल्ली में, वो गए वहाँ पर
और मार्शल ग्रेचको से मुलाकात हुई।
और वहाँ के जो प्रधानमंत्री से मिले और फिर मार्शल ग्रेचको जो उनके डिफेंस मिनिस्टर थे उनसे मिले। अब उसने ये कहा कि आप ये पाकिस्तान पाकिस्तान को छोड़िए, आपको जो चाहिए हम दे देंगे, मगर आपका असली दुश्मन चाइना है और हमें आपकी ज़रूरत पड़ेगी और आपको हमारी ज़रूरत पड़ेगी चाइना के ख़िलाफ़, तो हम आपस में एक एग्रीमेंट करते हैं।
आपको हमारे वो भी तो बात है ना सर कि चाइना रशिया की बाउंड्रीज पर लड़ने के लिए आ गया था।
वो तो इसलिए ना कि चाइना उनका दुश्मन हो चुका था, चाइना ने उनके बहुत सारी टेरिटरी पे दावा कर रखा था, दोनों की फौजें आमने सामने खड़ी थी, तो उनका एक चाइना से बड़ी भारी दुश्मनी हो चुकी थी। वो India को अपने साथ मिलाना चाहते थे चाइना के अगेंस्ट, इसलिए उन्होंने 69 में हमें ऑफर दी थी कि आज क्योंकि India ने कभी ये ऐसी ट्रीटी करी नहीं है, ऐसा एग्रीमेंट किया नहीं है किसी से, तो अगर ये एक इनाकुस सा एग्रीमेंट कर लेते हैं तो बाद में फिर इनको बड़े एग्रीमेंट में फंसाएंगे। और जब वो पहला जो एग्रीमेंट था वो कोई ऐसा डिफेंस का एग्रीमेंट नहीं था कंप्लीटली, था भी और नहीं भी था। मगर अब 1972 में जब हमें आर्म की ज़रूरत पड़ी जो रिप्लेनिश करने के लिए, जो हमारा नुकसान हो गया था 71 War में, उसको एग्री हमें वो आर्म चाहिए थे बहुत ज़रूरी, क्योंकि पाकिस्तान आर्म हो रहा था। तो जब हमने उनसे कहा कि ये आर्म दीजिए, तो उनका पहले ये ट्रीटी साइन कीजिए चाइना के ख़िलाफ़, तब मिलेंगे। और जब <laughs> और जब हमने मना कर दिया तो उनका फिर ये लिस्ट भी वापस ले जाइए, हथियार नहीं मिल सकते आपको, और नहीं दिए।
Now there was a condition.
उसके बाद defence finance sorry external minister भी गए, उनको भी लूक वाम सा दे दिया, हाँ हाँ कर दी, मगर दिया नहीं, कुछ भी दिया नहीं कि मीन्स कुछ भी बाद में नहीं आया। फिर मिसेस गांधी ने बाद में ब्रेजनेव को चिट्ठी लिखी, जो उनके प्रेसिडेंट थे, कि साहब पहले तो हमारे एक्सटर्नल मिनिस्टर आए थे, आपने कहा था, मगर हुआ कुछ नहीं, तो आप इस बारे में हमारा तब जाके दिए।
अच्छा,
तो उनका एग्रीमेंट करने का जो 71 में इन्होंने किया, वो मतलब यही था कि इनको एक दफ़ा फंसाओ एग्रीमेंट में, फिर इनसे बड़ा एग्रीमेंट करवाएंगे। वो हमने मना कर दिया तो उन्होंने कहा फिर आर्म वगैरह भी नहीं मिलेंगे, आर्म मिलेंगे चाइना के ख़िलाफ़, आप एग्रीमेंट करो उनके साथ तब मिलेंगे।
करेक्ट।
और उसके बाद Simla Agreement तो लड़ाई के बाद जो हुई थी वो तो ज़रूरी था।
इस पर तो हमने तफसील से बात की ही है तीनों पर। और ये जो दो एग्रीमेंट सर ने भी बताए, एक तो चौवन वाला और एक इकहत्तर वाला, इसकी भी बहुत मज़ेदार मीटिंग्स के ब्यौरे हैं, आप इस किताब में खोज सकते हैं। इस बातचीत को फ़िलहाल हम यहीं पर रोकते हैं। अ, किताबों का और किताबवाला का यह साथ ऐसे ही बना रहेगा। आप रिकमेंड करके ज़रूर बताइएगा किन किताबों पर बात हो सकती है, किस पर इंटरव्यूज़ हम लाइन अप कर सकते हैं। इस बातचीत को रिकॉर्ड किया था मयंक और आलिश ने। Sir, thank you so much for being with me, it's such an honour to interview you.
नहीं, थैंक यू साहब आपका, आपने अपना टाइम दिया और मुझे प्रोत्साहित किया कि मैं आपसे बातचीत करूं, और मुझे बड़ी खुशी है मैंने बातचीत की, और मेरा ख्याल है कि मेरी बातचीत आप और लोगों तक भी पहुंचा देंगे और लोगों को अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी क्यों ये मैंने किताब लिखी और क्या इसमें है।
Absolutely sir. एक Tibet वाली बात पर और नेहरू वाली बात पर और 62 के War पर एक किताब वाला हमारा ड्यू रहेगा, उस पर हम भी जल्दी बात करेंगे, जो आपने 62 वाली पहली किताब लिखी है उस पर। फिलहाल इस बातचीत को यहीं रोकते हैं।
चलिए चाहिए।
थैंक यू, अपना ख्याल रखिए।